नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं next9newspolitical bite। इस वक्त यूपी की सियासत में संग्राम छिड़ा हुआ है। samajwadiparty की बात करेंगे तो मुलायम सिंह यादव का निधन हो चुका है और आप ये कह सकते हैं कि samajwadiparty पर से एक बड़े उत्तराधिकारी का साया हट गया है। तो इस वक्त akhilesh yadav और shivpal yadav दोनों के बीच जो तकरार आई हुई थी वो मिटेगी कि नहीं, ये इस पर सवाल खड़ा हो रहा है, क्योंकि अगर वो मिटेगी तभी ये, अ, डिसाइड हो पाएगा कि दोनों में से उत्तराधिकारी कौन बनेगा। हालाँकि आज प्रयागराज में संगम में मुलायम सिंह यादव की अस्थियाँ विसर्जित होनी थी और मुलायम सिंह यादव की अस्थियाँ विसर्जित करते वक्त भी shivpal yadav समेत परिवार के जितने भी लोग हैं वो साथ नजर आए हैं। तो मुलायम सिंह यादव का जो सपना था वो कहीं ना कहीं पूरा नजर आया है, लेकिन फिर सुई इसी बात पर आकर अटक जाती है कि यहाँ उत्तराधिकारी कौन होगा, क्योंकि ये सारे कार्यक्रम होने के बाद एक बार फिर लड़ाई छिड़ेगी samajwadiparty में कि उत्तराधिकारी पार्टी का किसको कौन होगा और किसको कमान सौंपी जाएगी samajwadiparty की। तो इन्हीं सब मुद्दों पर चर्चा करने के लिए, सवाल जवाब करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी शाजेब मौजूद है। शाजेब, क्या लगता है आपको, सारे इस वक्त कार्यक्रम संपन्न हो चुके हैं, सैफई गए, अ, सैफई वापस लौट चुके हैं akhilesh yadav, अब अस्थियाँ भी विसर्जित हो चुकी हैं, अब जो लड़ाई है, अब वो असली लड़ाई है कि samajwadiparty का जो असली उत्तराधिकारी है वो कौन होगा, क्योंकि कमान इस वक्त akhilesh yadav के पास है। तो क्या akhilesh yadav अपनी जो जिम्मेदारी है या फिर जो जिम्मेदारी, अ, मिलने की, अ, कामना जो, अ, shivpal yadav कर रहे हैं, क्या वो जिम्मेदारी उनको वो देंगे या खुद ही लेंगे?
देखिए, जो जिम्मेदारी akhilesh yadav से, अ, shivpal yadav चाहते हैं, वो जिम्मेदारी akhilesh yadav, देखिए जो उनका अब जो जिस तरीके से स्टार प्रचारक की जो सूची जारी की उन्होंने गोला गोकर्णनाथ विधानसभा सीट को लेकर के, उसके बाद अभी मैनपुरी सीट को लेकर के भी पत्ता नहीं खोलते नजर आ रहे हैं। तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं दर्शा रही है कि जो नाराजगी shivpal yadav के अंदर थी वो तो खत्म होती नजर आ रही है, लेकिन akhilesh yadav के अंदर जो नाराजगी है वो कहीं ना कहीं जो है वो उभर करके सामने आ रही है। akhilesh yadav जो नाराज हैं चाचा शिवपाल से, जो पुरानी बातों को लेकर के, देखिए हालाँकि अगर देखा जाए तो नाराजगी चाचा शिवपाल को होनी चाहिए, क्योंकि उनका जो है वहां पर सम्मान नहीं किया गया, विधायक दल की बैठक में नहीं बुलाया गया, उनसे ना राय ली जाती थी ना मशवरा किया जाता था, ब-, सिर्फ akhilesh yadav जो है अपनी मर्जी जो है पार्टी में चलाते थे, ये आरोप shivpal yadav ने लगाया था। तो उस हिसाब से नाराजगी shivpal yadav को ही होनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पर आप देखिए कि नाराजगी किसी और को है, नाराजगी यहाँ पर जो है सीधे तौर पर अगर देखिए akhilesh yadav को नजर आ रही है कि akhilesh yadav उनसे नाराज, लेकिन akhilesh yadav अगर वहां पर सही फैसला अभी भी नहीं लेते हैं तो डूबती हुई सपा की नैया को फिर कोई भी नहीं बचा पाएगा। जयंती
जी, तो क्या लगता है आपको कि जिस फिराक में shivpal yadav हैं अभी इस वक्त, कि उनको कोई ना कोई जिम्मेदारी मिले, क्योंकि shivpal yadav ने भी कई ऐसे बयान दिए शाजिब जिससे akhilesh yadav को ठेस पहुंची होगी, और शायद वही सारे बयान याद करके ऐसा हो सकता है कि जिम्मेदारी ना देना चाह रहे हो shivpal yadav को akhilesh yadav.
देखिए, एक चीज आपको बता देते हैं जयंती, जब shivpal yadav छोड़ के गए थे तो akhilesh yadav इस बात को कहीं ना कहीं आंक चुके थे कि वो कमजोर हो चुके हैं।
जी।
इस वजह से विधानसभा में उनकी कुर्सी को आगे करने के लिए विधानसभा अध्यक्ष से उन्होंने गुहार भी लगाई थी, लेकिन फिर भी चाचा शिवपाल माने नहीं और कुर्सी की राजनीति का भी जो है खंडन वहां पे उन्होंने कर दिया था। लेकिन अब यहाँ पर देखिए कि कहीं ना कहीं akhilesh yadav को ये लग रहा है कि पिताजी गए हैं और सहानुभूति वोट बैंक काफी मजबूती से उनका साथ देगा आगामी चुनाव में, चाहे वो किसी को अपने साथ रखे या ना रखे, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ये चीज सोच करके जो है akhilesh yadav चाचा शिवपाल को मायने लगाते जो है यहाँ पर नहीं नजर आ रहे हैं।
तो यहाँ पर चाचा शिवपाल को मायने लगाते हुए यहाँ पर akhilesh yadav नहीं नजर आ रहे हैं, लेकिन akhilesh yadav और shivpal yadav दोनों के बीच की जो दूरियां हैं वो कम होती हुई नजर आ रही हैं कि नहीं होती नजर आ रही, या आने वाले दिनों में नजर आएंगी कि नहीं नजर आएंगी?
देखिए, क्योंकि ये जो वक्त है दुखों का पहाड़ जो है यादव परिवार के ऊपर टूट गया, तो इस समय कुछ ठोस तौर पर जो है कहा नहीं जा सकता जयंती कि उनके रिश्ते के बीच जो जमी बर्फ है वो पिघलेगी कि नहीं पिघलेगी, क्योंकि
लेकिन shivpal yadav तो कोशिश कर रहे हैं, और देखिए akhilesh yadav की भी बात करेंगे तो akhilesh yadav भी कहीं ना कहीं कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि देखिए जहां एक तरफ अनबन होती थी दोनों में, अब कहीं ना कहीं दोनों एक साथ नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर क्या माना जाए, akhilesh की तरफ से भी एक कदम आगे बढ़ाया जा रहा है और शिवपाल की तरफ से भी।
देखिए, राजनेता जो है सबसे पहले हर चीज से पहले अपना सियासी कद देखता है जयंती। तो सियासी कद की जब बात, अभी तो देखिए क्योंकि परिवार की बात है तो इस वजह से एक साथ नजर आ रहे हैं, लेकिन कल जब फिर जाकर के सियासी कद को लेकर के बात आ जाएगी, पद को लेकर के बात आ जाएगी, भूमिका को लेकर के बात आ जाएगी, तब फिर यहाँ पर जो है दोनों के बीच का अंदरूनी कलह वो फिर से नजर आने लगेगा जयंती। तो ये जो अभी नजर नहीं आ रहा है ये क्योंकि दुखों का पहाड़ अभी टूटा हुआ है, किसी ने अपना भाई खोया है, किसी ने अपना पिता खोया है, तो इस वजह से वहां पर एकता नजर आ रही है। जो एकता सच्चाई पूर्वक अगर देखें तो है नहीं वहां पे।
जी, तो एकता यहाँ है नहीं, लेकिन आगे जाकर ये एकता बनेगी नहीं बनेगी, तो यहाँ पर उत्तराधिकारी किसको चुना जाएगा किसको नहीं चुना जाएगा, ये यहाँ पर सब, सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है। और आगे जाकर akhilesh और शिवपाल के बीच में जो दूरियां हैं वो कम होती हैं कि नहीं होती हैं, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल बन जाता है जिसका जवाब कब तक मिलता है ये देखना होगा। तो आज की डिबेट में बस इतना ही, कल फिर नए मुद्दे के साथ आपके साथ जुड़ेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए next9newspolitical Byte.